Hi guys welcome to the channel again मेरा नाम है वीवू और आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। आप देख रहे हो इंडिया रेव्स और आज जो है वो हम प्रोडक्ट जो शोकेस करने वाले हैं, वो है हॉप का प्रोडक्ट लाइफ अब हॉप जो है वो ELECTRIC MOBILITY में इंटर कर चुका है। पहले एक इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिक डिवीजन को ज़्यादा संभालता था एंड अब टू व्हीलर्स में जो है वो अपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को पोर्टफोलियो को काफ़ी मजबूत कर रहा है। अभी दो प्रोडक्ट हैं और एक तीसरा प्रोडक्ट जो है वो हाल फिलहाल में आने वाला है इनका bike प्रोडक्ट। तो ये जो दो प्रोडक्ट हैं उनमें से एक HOP LYF है, एक हॉप लियो है। तो ये दोनों प्रोडक्ट जो है काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट हैं और मुझे लगा कि शायद आपके लिए जो है वो मुझे अपने चैनल पे इनको प्रेजेंट करना चाहिए। HOP LYF करके जो प्रोडक्ट है वो एक्चुअली एक बेसिक प्रोडक्ट है, स्टार्टिंग प्रोडक्ट है इनका और काफ़ी अच्छा है ये। और मुझे इसके टेक स्पेसिफिकेशंस उन लोगों के लिए काफ़ी प्रेफरेबल लग रही हैं जो डेली कम्यूटर्स हैं, जिनको चलना है 40-50 किलोमीटर रोज़ाना और एक वो अच्छा टू व्हीलर जो है वो प्रेफर करना चाह रहे थे। तो ये व्हीकल जो है वो आज हम इसको शोकेस करने वाले हैं, इसका कंप्लीट वॉक अराउंड लेंगे, डिटेल्स जानेंगे, क्या क्या फीचर्स ये ऑफर कर रहा है, ये सभी चीज़ें जानेंगे। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। इनकेस आप चैनल पर पहली बार हो तो आप चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, मेरे इंस्टा हैंडल जो है वो यहाँ पे दिए गए हैं, यहाँ पर मुझे फॉलो करना मत भूलिएगा। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। और गाइस तो सबसे पहले चलते हैं इसके क्विक वॉक अराउंड पे और सबसे पहले मैं आपको आगे का जो है वो सेक्शन दिखा देता हूँ। अब ये वाले सेक्शन में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो है वो आपको दो लाइट्स नज़र आ रही होंगी। ये टर्न इंडिकेटर का जो है वो काम करने वाली है और ब्लैकआउट की गई हैं। तो out of the box design तो ज़रूर है और डुअल टोन ट्रीटमेंट आपको यहाँ देखने को नजर आएंगी। ये छोटा सा विंड वाइजर दिया हुआ है, सो कुछ इस तरीके का, ताकि डुअल टोन ट्रीटमेंट भी बनी रहे और गाड़ी अच्छी भी लगे। ऑल अक्रॉस आप जो है वो ब्लैक की फिनिशिंग देखेंगे, हॉप का लोगो आपको इधर देखने को नज़र आने वाला है। अब ये वाला सेक्शन जो है वो थोड़ा सा एयर कट के लिए जो है वो यहाँ पे दिया गया है। नीचे अगर आप चलोगे तो ये वाला सेक्शन जो है वो हेडलाइट का सेक्शन है और यहाँ पे एलईडीज़ का इस्तेमाल किया गया है। नीचे भी जो है वो लैंप्स दिए गए हैं, ये ऑरेंज कलर के लैंप्स हैं, हालांकि ये टर्न इंडिकेटर नहीं है। These can be used as D R Ls. और थोड़ा सा और नीचे गाइस लेके चलता हूँ और यहाँ पर जो जिस तरीके का ये डिज़ाइन मडगार्ड का दिया गया है ना, ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा। इनफैक्ट इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी मुझे यहाँ पर थोड़ी पसंद आ रही है। टेलीस्कोपिक सस्पेंशन जिसपे हॉप का बैज आपको यहाँ देखने को नजर आएगा एंड वेंटिलेटेड डिस्क ब्रेक्स आपको यहाँ पर ऑफर किए गए हैं। अब वेंटिलेटेड डिस्क ब्रेक्स के साथ में ये एक कैलिपर भी जो है वो यहाँ पे दिया गया है। ब्रेक कैलिपर के ऊपर हॉप की बैजिंग है, that means these might be manufactured by Hop. और ये केबल जो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से टाइटन किए गए हैं। इसका जो टायर है ये सी एट का टायर इसमें लगा हुआ है और 3.0 10 रेडियल 10 इंचेस का ये टायर्स है जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है और इस स्कूटर साइज़ पे काफ़ी सूट भी करता है इस तरीके का टायर साइज़। अब थोड़ा सा साइड प्रोफाइल गाइस यहाँ पे देख लेते हैं और इस वाले सेक्शन से आप देखेंगे यहाँ पे फुट पैक्स दिए गए हैं और ये वाला जो लेग रूम है वो बहुत अच्छा लेग रूम है गाइस। ज़रूर मैं आपको यहाँ बैठ के दिखाता हूँ और जैसे ही मैं इस पर बैठूंगा तो आपको नज़र आएगा कि लेग रूम जो है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर दिया गया है। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा खासा लेग रूम मुझे एक्चुअली मिल जाता है और मेरी पोजीशनिंग काफ़ी अच्छी है, जैसे जिस हिसाब से मैं बैठा हुआ हूँ वो पोजीशन काफ़ी अच्छी यहाँ पर दी गई है। अब गाइस ज़रा बात कर लेते हैं साइड प्रोफाइल में और चीज़ों की भी, जैसे कि यहाँ पर आपको ग्रैब रेल देखने को नजर आएगा। मेटालिक ग्रैब रेल है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी भी है इसमें, ईजिली आपके जो है वो हाथ को अच्छी खासी ग्रिप मिलेगी। पीछे अगर आप देखेंगे तो आपको ये बैक सपोर्ट दिया गया है पैसेंजर व्हीकल के लिए, तो ये चीज़ भी है। और थोड़ा सा अगर आप नीचे चलेंगे तो टेल लाइट यूनिट भी स्प्लिट टेल लाइट यूनिट है, these are not one unit. तो पीछे ब्रेक लाइट भी दी गई है और साथ ही साथ आपको टर्न इंडिकेटर ऑफर किए गए हैं। नीचे रिफ्लेक्टर यूनिट भी आपको जो है वो नीचे देखने को नजर आएगी। अब थोड़ा सा इस वाली प्रोफाइल से गाइस आपको दिखाता हूँ और यहाँ जैसे ही आप चलेंगे तो आपको नजर आएगा कि एक फुट पैक इधर भी दिया गया है ताकि सैंड अगर आपके घर में कोई महिला है और वो साइड वाइज बैठना चाहती हैं तो वो ज़रूर यहाँ पर अपने पैर जो है वो फोल्ड करके बैठ सकती हैं। ऑलराइट गाइस, अब ज़रा बात कर लेते हैं रियर सेक्शन की। यहाँ पर जब आप देखेंगे तो आपको टायर साइज़ तो सेम नज़र आएगा, लेकिन आपका ध्यान जो है वो सस्पेंशन यूनिट पर ज़रूर जाने वाला है। अब ये जो सस्पेंशन यूनिट है डुअल सेटअप के साथ में आ रहे हैं और यहाँ पर जो है वो आपको मोटर हब देखने को नजर आएगा। ये भी काफ़ी अच्छा मोटर हब है और यहाँ पर जो है वो तकरीबन 1200 वॉट का जो है वो ये मोटर हब आपको देखने को नजर आएगा, जिसकी टॉप स्पीड जो है वो 50 किलोमीटर पर आवर की है। लेकिन रेंज की जब बात आती है तो बात आती है बैटरी की। अब देखो गाइस, इसके साथ में जो है ना वो एक्सटेंडेड वर्जन भी आता है, तो आप चाहते हैं कि आपकी जो बैटरी की लाइफ है, आपकी बैटरी की जो रेंज है वो यहाँ पे बढ़ी हुई मिले, तो आप वो एक्सटेंडेड वर्जन भी ले सकते हैं। अब एक्सटेंडेड वर्जन के साथ में एडवांटेज ये है कि आपको रेंज ज़्यादा मिलेगी और रेंज ज़्यादा मिलेगी दैट मीन्स कि आप ज़्यादा नंबर ऑफ किलोमीटर्स मार्क कर पाएंगे और आपको रेंज एंजाइटी नहीं होगी। तो आप निकालिए पुराने वाली डिस्चार्ज बैटरी और नए वाली डालिए और दोबारा से जो है वो अच्छे खासे किलोमीटर माप दे। अगर आप रेगुलर वाला वेरिएंट ले रहे हो तो तकरीबन 70 किलोमीटर्स के आसपास आपको जो है वो इसकी रेंज देखने को नजर आएगी, जो कि कंपनी क्लेम्ड है। And many of the manufacturers and many of the employees had told me that 70 से ज़्यादा बड़े ईजिली चल रही है। 125 किलोमीटर की जो है वो रेंज यहाँ पर देखने को नजर आएगी अगर आप यहाँ पे बैटरी दोबारा लगा देते हैं तो। तो अभी बूट स्पेस आपको दिखाता हूँ और वहीं पर लगे हुए बैटरी पैक के बारे में भी बात कर लेते हैं। जैसे ही मैं इसको लेफ्ट साइड पे स्विच करूँगा तो ये बूट की तरफ आपको लेके चलेगी। यहाँ पर जो है वो एक स्विच दिया गया है जिससे आप ऑन ऑफ करके इसके पूरे ECU unit को जो है वो ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे हॉप के कुछ डिटेल्स, और अगर मैं यहाँ से उठाऊँ तो कुछ इस साइड से आप जो है वो बैटरी को अनप्लग कर सकते हैं इस वाले सेक्शन से और निकाल के अपने घर ले जा सकते हैं और चार्ज कर सकते हैं। इधर चार्जिंग सॉकेट आपको ये देखने को नज़र आने वाला है। ये जो है बूट स्पेस काफ़ी अच्छी है और आप इसमें तकरीबन 19 लीटर की जो है ये बूट स्पेस आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, 19 से 20 लीटर की, और आप सामान वगैरह जो है वो इसके अंदर रख सकते हैं। कुछ सामान रखने के लिए इधर भी जगह दी गई है, छोटे मोटे सामान जो है वो आप इधर भी रख सकते हैं। फिलहाल तो मैं आपको इस बैटरी पैक के बारे में ज़रा इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ।
गाइस बैटरी जो है वो लिथियम आयन पैक्ड बैटरी है और ये जो बैटरी है वो तकरीबन 72 वोल्ट की बैटरी है, वोल्ट की बैटरी है और कैपेसिटी की बात करूँ तो 2.52 किलो वाट आवर की ये कैपेसिटी देती है। साथ ही अगर आप रेगुलर वाला ले रहे हो, 25 किलोमीटर पर आवर वाली स्पीड ले रहे हो, तो ये 1.44 किलो वाट आवर की भी बैटरी यहाँ पर आपको देगी। अब दो बैटरी पैक अगर आपके पास में हो गए तो आपकी रेंज जो है वो काफ़ी बढ़ जाती है, जिस वजह से रेंज एंजाइटी यहाँ पर जो है वो ज़रूर नहीं होती है। अब ज़रा मैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको दिखा दूँ कि ये कैसे काम करता है। गाइज ये है इसकी इलेक्ट्रिक की फॉब और यहाँ पर जो है वो मैनुअल कीज़ दी गई हैं। इनसे आप lock unlock and anti theft भी जो है वो एक्टिवेट कर सकते हो। एंटी थेफ्ट तब आपके काम आएगा, आप नहीं चाहते आपको लॉक कर दिया, कोई भी कोशिश करेगा आपकी व्हीकल को यहाँ पे लेके जाने की, तो ज़रूर यहाँ पर जो है वो आपको लगेगा कि हाँ यार अलार्म एक बीप करता हुआ नज़र आएगा और एंटी थेफ्ट एक्टिवेट हो जाएगा। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जो है वो आपको स्पीड देखने को नजर आएगी, गियर कौन सा लगे हुए हैं, दैट मीन्स कि मोड कौन सा है। अगर मैं फर्स्ट मोड पे करूँ तो फर्स्ट पे स्विच हो जाएगा, सेकंड एंड थर्ड, तीन मोड्स यहाँ पर दिए गए हैं, इको, अर्बन एंड स्पोर्ट, ये तीन मोड जो है वो यहाँ पे ऑफर होते हुए नजर आएंगे। अब क्योंकि यहाँ पर पार्क ब्रेक लगा हुआ है, एक्टिवेटेड है, तो यहाँ पर जो है वो पार्क ब्रेक का लोगो देखने को नजर आएगा। ये बैटरी की लाइफ 73 वोल्ट 0 किलोमीटर, यानी कि कुछ चली नहीं है। थोड़ा सा पीछे लेके चलूँ तो लेफ्ट साइड का अगर आप हैंडल बार देखेंगे तो यहाँ पे हाई एंड लो बीम आपको ऑफर कर रही है ये, टर्न इंडिकेटर एंड एक हॉर्न ज़रूर दिया गया है with brake levers. Right side में अगर आप देखें तो रिवर्स का भी स्विच है, तो आप रिवर्स को एक्टिवेट करके पीछे की तरफ भी जो है उसको मूव कर सकते हैं। वन टू थ्री के स्टेजेस आप जो मैंने आपको यहाँ पे मोड्स बताए थे वो भी दिए गए हैं। पार्क ब्रेक यहाँ से जो है वो एक्टिवेट डीएक्टिवेट हो जाता है एंड यहाँ पे लाइट्स जो है वो कुछ इस तरीके की दी गई हैं। अगर मैं ओ आर वी एम की बात करूँ तो ओ आर वी एम की क्वालिटी मुझे अच्छी लगी क्योंकि काफ़ी पीछे का व्यू जो है वो आपको देने में सक्षम है और ईजिली आप जो है वो अपने हिसाब से इसको फिट भी कर सकते हैं। थोड़ा सा अगर आप नीचे चलें तो यहाँ देखेंगे कि दो बॉटल होल्डर रखने की जो है वो स्पेस ऑफर की गई है guys. So guys this was all for today. ये अच्छा सा प्रोडक्ट मुझे लगा आपके साथ में शेयर करना चाहिए, तो मैं यहाँ पे लेके आया हूँ। हॉप ELECTRIC MOBILITY को आप जो है वो रिलोकेट भी कर सकते हैं आपके आसपास डीलर्स से, और उनकी वेबसाइट जाके विजिट कर सकते हो उनकी प्रोडक्ट। उनकी वेबसाइट जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। फिलहाल तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं गाइस एक और नई वीडियो के साथ में। Until for the next time, bye bye, take care and keep loving car and bike, drive safe.